आधुनिक भारत के अंतर्गत ये देखते हैं कि वो कौन सा शासक था जिसे रंगीला की उपाधि मिली, वह कौन सा शासक था जिसके अंतर्गत या जिसके शासन व्यवस्था के तहत जो है सैयद बंधुओं का अंत हुआ है, वह कौन सा शासक था जिसके शासनकाल में प्रांतीय जो बिहार, बंगाल और उड़ीसा थे ये पूरी तरह से स्वतंत्र हो गए थे, वो कौन सा शासक था जिसके शासनकाल में बुरहान मुल्क तथा निजाम मुल्क की उपाधि दी गई है, वो कौन सा शासक था जिसके शासनकाल में अब्दाली एवं नादिर शाह आक्रमण किए हैं, और वह कौन सा शासक था जो ख्यालों की रचना करता था, और साथ ही साथ वह कौन सा शासक था जिसके शासनकाल में दिल्ली में 500 सेनाओं को लेकर मराठे गए, वहां दिल्ली में घूम कर चले आए, लेकिन कोई विरोध नहीं किया। यानी कि प्रांतीय व्यवस्था या प्रांतीय शासन पूरी तरह से स्वतंत्र होने लगा था। ऐसे शासक के बारे में आज हम लोग चलते हैं पढ़ने और देखते हैं वो शासक कौन था। तो शाह और Roshan Akhtar को हम लोग देखते हैं कि ये 1719 पे गद्दी पे बैठा और 1748 तक ये शासन किया।
Mohammed
यानी Roshan Akhtar को देखा जाए और Mohammed Shah को देखा जाए, यानी दोनों नाम एक ही है। Mohammed Shah ये खुद नाम रखा हुआ है, Roshan Akhtar इसका नाम था। ये आइए देखते हैं, सबसे पहले बोर्ड की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि ये इसके क्या-क्या इंपॉर्टेंट पहलू है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है कि ये जो है बहादुर शाह प्रथम का लड़का जिसका नाम था जहान शाह, उसका ये पुत्र था, यानी जहान शाह का पुत्र था और Mohammed Shah खुद से ये नाम रखा हुआ था, यानी Roshan Akhtar खुद से अपना नाम Mohammed Shah रखा था। इसने जो है अपने शासनकाल में इतनी विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत किया है, इतनी विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करता रहा जिसके वजह से इसे जो है रंगीला शासक का नाम दिया गया, यानी कि Mohammed Shah रंगीला। अब अब हम लोग देखते हैं कि ये मोहम्मद खुद नाम रखा और अत्यंत विलासिता के कारण इसका इसका जो है नाम रंगीला रखा गया। आगे देखिए, इसके शासनकाल में जो है सैयद बंधु को का अंत हुआ, यानी कि सैयद बंधुओं को ये मरवा दिया और साथ ही साथ अंतिम रूप से जजिया कर को समाप्त कर दिया गया इसी के शासनकाल में, यानी सैयद बंधुओं का अंत हुआ और अंतिम रूप से जजिया कर को समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट देखा जाए, इसी के काल में निजामुल मुल्क ने हैदराबाद की एक तरह से नींव रखी। आगे देखा जाए, इसी समय जैसा कि मैं बता चुका, इसी समय जो है बिहार, बंगाल और उड़ीसा पूरी तरह से स्वतंत्र हो चुके थे। आगे देखा जाए कि ये दो, एक, एक तो राजपूताना, राजपूताना भी धीरे धीरे अपने आप को स्वतंत्र घोषित ही कर दिए थे, यानी राजपूताना क्षेत्र भी प्राय स्वतंत्र भी हो गया था। आगे देखा जाए, शहादत खां और चिनक्लिज खां। शहादत खां को उपाधि जो इसने प्रदान की थी वो उपाधि थी बुरहान मुल्क, यानी कि बुरहान मुल्क जो है शहादत खां को उपाधि दी थी और चिनक्लीज खां को उपाधि जो मिली थी वो थी निजाम मुल्क। निजाम मुल्क की उपाधि चिनक्लीज खां को और शहादत खां को उपाधि जो मिली थी वो बुरहान मुल्क। यानी कि इसे याद करने के लिए शहादत खां का, शहादत का अर्थ स, इसको जो कहा जाता है सब्र करो, सबर यानी सबर या स अबर, यानी कि शहादत को मिली थी बुरहान मुल्क और चिनक्लीज खां, चीन यानी चीन, चिनक्लीज खां को निजाम की उपाधि मिली, चीन निजाम, इस तरह से ये याद हो जाएगा। चिनक्लीज खां को निजाम की उपाधि मिली थी और शहादत खां को बुरहान मुल्क की उपाधि इसने प्रदान किया था। गद्दी पे आसीन होने के बाद ये भी मेंटेन कर ही रहा था रिश्तों को, अपनी शासन व्यवस्था को बनाए रखने के लिए ऐसी प्रणाली शुरू कर दिया था। आगे देखा जाए उपरोक्त जो जो ये दोनों जो हैं जिनको उपाधियां दी गई है ये तुरानी ग्रुप थे। तुरानी गुट यानी कि उस समय जो है चार गुट है, अफगानी हो गया, तुरानी हो गया, ईरानी हो गया और हिंदुस्तानी, ये चार गुट हुआ करते थे उस दौरान। तो उस खां था और चिनक्लिज खां, ये दोनों तुरानी ग्रुप के थे।
सादत जो है।
आइए आगे देखते हैं कि अहमद शाह अब्दाली को देखा जाए या अहमद शाह अब्दाली को छोड़ दीजिए, फारस का जो शासक नादिर शाह, जानते ही हैं भली भांति नादिर शाह ने आकर कितनी भयानक जो है लूट करी और पूरे इंडिया को, इंडिया के बहुत महत्वपूर्ण जो है तख्ते ताउस को लेके चला गया। कोहिनूर हीरा की तो बात ही छोड़िए, कोहि कोहिनूर हीरा और तख्ते ताउस जो है यहाँ से लेके चला गया। इस नादिर शाह का कंडीशन ये है, इसको भी चोर ही कहा जाता है एक नंबर का। ये सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह जो है भारत पे आक्रमण किया इसी के शासनकाल में। नेक्स्ट सत्रह सौ अड़तालीस में अहमद शाह अब्दाली भी आक्रमण करता है, यानी अहमद शाह अब्दाली भी यह आक्रमण जो करता है सत्रह सौ अड़तालीस में, सत्रह सौ उनतालीस में वो नादिर शाह करता है, सत्रह सौ अड़तालीस में ये करता है। आगे देखते हैं कि यह बहुत ही अच्छा संगीतकार था, खुद में बहुत अच्छा, बता तो दिए ना, रंगीला शासक था। रंगीला शासक का मतलब ना ये संगीत का रुचि लेना रंगीला नहीं होता है, लेकिन इसकी जो शासन के संदर्भ में जो कार्य प्रणाली होनी चाहिए, शासन व्यवस्था जो बना करते हैं, प्रशासनिक व्यवस्था जो एक शासक के गुण होने चाहिए, वो कुछ भी नहीं था। इसका गुण तो सिर्फ हरम की बात थी, इसका गुण तो संगीतों की बात थी, इसका गुण तो शासन व्यवस्था को देखना ही नहीं था। तो ऐसे कंडीशन में भोग विलासता में इतना संलिप्त रहता था, इसीलिए इसको रंगीला शासक की उपाधि दी गई थी, जैसा कि मैं बता चुका हूं। लेकिन ये ख्यालों की रचना भी करता था, ख्याल एक गायकी होती है, ख्याल की रचना भी करता था, अच्छा संगीतकार था, इसकी ये एक ये विशेषता ही रख लीजिए। आगे देखते हैं, इसी के काल में बहुत इंपॉर्टेंट काम, इसी के काल में फारसी को रोका गया, यानी फारसी पे बैन लगाया गया या फारसी को रोक के बढ़ावा दिया गया उर्दू को, यानी कि उर्दू को प्रोत्साहन दिया, प्रोत्साहन दिया गया।
इसके ही शासनकाल में, इसके ही शासनकाल में दिल्ली में एक फूल फूल वालों की सैर स्टार्ट की गई थी, जो आज भी विद्यमान है। फूल वालों की सैर, फूल वालों की सैर इसी के शासनकाल में स्टार्ट की गई थी। अच्छा, इसके दरबार में दो मशहूर कवि थे, मशहूर कवि नहीं कह लीजिए, दो, दो मशहूर संगीतकार थे। इसके दरबार में दो मशहूर संगीतकार थे, और सदा रंग और सदा रंग का लड़का जो है अदा रंग, ये दोनों जो है इसके शासनकाल में मशहूर संगीतकार थे। जैसा मैं बताया था, बाजीराव प्रथम के नेतृत्व में जो मराठे थे जो है ये 500 घुड़सवारों को लेकर, 500 घुड़सवारों को लेकर पूरे दिल्ली पर जाके घूमकर चला आया, पूरे दिल्ली पे जाकर चक्कर लगाकर चला आया और कोई कुछ नहीं बोल पाया, कोई विरोध नहीं कर पाया। इससे ये पूरी तरह से स्वतंत्र हो जाता है कि जो प्रांतीय व्यवस्थाएं थी चरमरा चुकी थी, प्रांत पूरी तरह से स्वतंत्र हो रहे थे और इसकी प्रशासनिक व्यवस्था, इसके शासनकाल की स्थिति जो है एकदम जीर्ण क्षीर्ण हो चुकी थी। यहाँ इसकी स्थिति खराब है। किसी तरह से वो 19 से लेकर 48 तक पहुंचा, लेकिन सच तो ये है कि सिर्फ ये चला है, कुछ हुआ नहीं है। ये हो गया। आगे देखिए नेक्स्ट है और लास्ट लाइन है, Mohammed Shah ही जो है, Mohammed Shah के शासनकाल में, Mohammed Shah के शासनकाल में ही अधिकतर प्रांत, जैसा कि मैं बता चुका हूं, Mohammed Shah के शासनकाल में अधिकतर प्रांत जो है स्वतंत्र हो चुके थे और स्वतंत्र होने की होड़ में लगे हुए थे। तो देखा जाए तो Mohammed Shah Rangila या रोशन 48 तक इसने शासन तो किया, लेकिन इसकी शासन व्यवस्था नाम मात्र की थी।
से लेके अख्तर।
इसकी प्रशासनिक व्यवस्था पूरी तरह से खराब थी, प्रशासनिक व्यवस्था किसी भी कंडीशन में संतोषजनक नहीं थी। ये भी विफल शासक था। और ये जो है इम्पोर्टेंट इसके बारे में देख लिया जाए तो ये इसने जो है ये, ये सबसे इम्पोर्टेंट इसका प्रश्न इसका जो बनता है वो ये कि ये रंगीला शासक यानी कौन वो शासक है जिसे रंगीला की उपाधि या रंगीला के नाम से जानता है। इसमें भी कूट मिलाने के लिए दिया जाता है। जैसा कि मैं बताया कि फर्रुख सियर को घृणित कायर, लंपट मूर्ख उस जहांदार शाह को कहा जाता है, और फर्रुख सियर को घृणित कायर, Mohammed Shah को रंगीला की उपाधि ये जो है दे देता है कूट मिलाने के लिए। तो ये प्रश्न जो है ये इंपॉर्टेंट पहलू है। जजिया कर को अंतिम रूप से समाप्त किया गया इसके शासनकाल में। और दूसरी बात कि सैयद बंधुओं का अंत किसके शासनकाल में हुई है, इसी के शासनकाल में इसी ने करवाया है। और निजामुल मुल्क के ने ही जो है हैदराबाद की एक तरह से नींव डाली है। बंगाल, बिहार और उड़ीसा स्वतंत्र हो चुके थे। और देखिए इंपॉर्टेंट पहलू कि किसे जो है बुरहान मुल्क और किसे जो है निज, निजाम मुल्क की उपाधि दी गई, यानी कि बुरहान मुल्क, बुरहान का अर्थ तथा प्रमाण, प्रमाण यानी कि प्रमाण की प्रमाणे मुल्क हो गया और निज़ाम का अर्थ होता है व्यवस्था। ये, ये जो है व्यवस्था और ये जो है प्रमाण होता है। चिनक्लीज खां को जो है व्यवस्थापक एक तरह से कहा गया और सादत खां को जो है प्रमाणिक रूप से देखा जाए तो ये है इसकी जो है शासनकाल और शासनकाल की स्थिति देखा जाए तो Mohammed Shah वास्तव में रंगीला था और रंगीला में, विलासता में, भोग विलास में इस तरह का संलिप्त हो गया कि अपने शासन व्यवस्था को संभाल नहीं पाया। अड़तालीस में इसकी जो है जो मृत्यु हुई है, इसका बहुत वफादार जो, जो सेनापति था वो मारा गया, नादिर शाह के आक्रमण से मारा गया, जिसके वजह से जो है ये शासक एक बंद कमरे में चिल्ला चिल्ला के चीख चीख के मर गया। तो इसकी मौत भी बहुत दर्दनाक हुई है। तो ये है Mohammed Shah Rangila. बस इसमें जो है प्रश्न आप पूछते हैं, लगभग इस इसमें जो है पाँच से सात प्रश्न ऐसे हैं जो बहुत बार पूछ चुके हैं और प्रश्न सब आते रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इस आप लोगों को दे रहा हूँ और इसे जो है आप ध्यान से मतलब कम से कम इन लोगों को तो याद ही कर लीजिएगा। ये सब पॉइंट याद टिप पे होना चाहिए क्योंकि ये पूछता है, वन लाइनर पूछता है। Pcs का पेपर आप लोग देखे होंगे कि Pcs का पेपर वन लाइनर पूरा बनाया है, जिसे अगर वो टिप पे प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है वो कुछ भी नहीं कर सकता है। सीधे से वो पेपर को जो है किसी तरह से वो कलर करके चला है, बस यही उसके लिए भलाई है। तो आप समझ गए होंगे कि टिप पे यानी कि रटने की अपने अंदर कैपेबिलिटी भी पैदा कीजिए। रटने की, समझने की तो बात ठीक है, जुबान पे चढ़ाने की कोशिश करिए, जुबान पे चढ़ाकर उसे रटने की कोशिश करिए। और निश्चित जानिए जुबान पे जो चढ़ जाता है वो कभी नहीं भूलता है। जुबान निश्चित रूप से आपको एक बार पढ़ने में वो आंसर दे देती है। वो अलग बात है कि आप उसे कितना स्वीकार करते हैं, ब्रेन का यूज करके उसे खराब करते हैं या उसकी बात मान के उसे टिक लगाते हैं। तो ये फ्रेंड्स Mohammed Shah Roshan Akhtar को आप देख लिए, ये कितना इंपॉर्टेंट था ये आपको मैं बता चुका हूँ। बस इतना अब मैं लास्ट में यही कहना चाहूँगा कि आप मेरे वीडियो को देखिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इम्पॉर्टेंट पहलू कि कम से कम इतना करिए कि आप लोग शेयर करिए, मुझे भी प्रोत्साहन मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद।